कुकुंस से अपका जिस तरह धागा निकाला जाता है तो वो किस तरह से निकाला जाता है वह आपको देखा रहे हैं यह आपका rolling machine है इस खड़ाई में आपका पानी को गरम किया जाता है गरम करने के बाद जो कुकुंस होता है कुकुंस को आपका इसमें डाल के थोड़ा नरम कर लिया जाता है उसके बाद यहां से एक एक रेशा अलग से निकलना शुरू होता है और उसी रेशा को आपका अलग अलग से इस तरह से अपका एक फड़ तरह मसीन है इससे अपका इसको निकाला जाता है यहां पर एक धागा है अपको साइद नहीं दिख रहा होगा है कैमरा में यह धागा है यह धागा को आपका इस तरह से निकलके लपटके इसको फिर अलग से एक फोद आपना दील में अपका लपेट लिया जाता है, ये रील में आपका इस तरह से लपेटा जाता है, इसके बाद फिर इसको एक बड़ा आपका रोल में आपका लपेटा जाता है, इसका कूकुल सकुछ इस तरह से होता है, और आपका गरम करने के ब ताट पिर इसको अच्छा से अप्राइस दशिल में अप्रा लपेक के, जब यह पूरा काम कॉंप्लीट हो जाता है तो इसको यहाँ से अलग करके, यानि ओ दो बड़ा अप्र रोल है उस रोल में अप्राइस को लपेक लिया जाता है, इस दो अप्रा ध्रागा से और इसका जूट होता है जूट क्यों सब्सक्राइब अलगते बेश दिया जाता है यहां से जो आपका इससे जो आपका धागा निकलता है वह बहुत हाइब काई क्वालिटी का अपको दर्षान होता है लेकिन वो जो ठैक भी होता है इहां से जिवाज आपको धागा निकाला जाता है इसको छोड़ा-छोड़ा पीस करके काट के फिर उसमें लंबा धागा बना आए जाता है वो क्वालिटी बहुत अच्छा होता है उससे आपका जो साल होता है चादर होता है या फिर आपका जो सब इसी चीज से बनाए जाता है मेरा जो ऐसां पहनते हैं डिया फिर साडी जो के बहुत ज़्यादा कीमत वाला होता है रेशम का साड़ी यह आपका जो धागा है यहां से बनारा चला आता है और जो बनारा सी साड़ी होता है रेशम का वही साड़ी इसी अपका धागा से अपका बनता है और जो यह है यह आपका जो चादर है साल है यह सब बनता है तायर का जो अपर धागा निकलता है या फिर प्राशुट का जो धागा निकलता है वो इस चीज़ से अपका बनता है तो दोस्तों मेरा इस चानल को सब्सक्राइब कीजिए एक लाइक भी कीजिए और अगर वीडियो पसंद आए या फिर अपका दोस्तों के साथ जानकारी अगर देन झालकश याओ जाल को सब्सक्राइब कीजिए जैए पिर इस चीज़ झाले कीजिएग कीजिए झाले है वो इस चीज़ कीज़ा प्रेख़ जाता है।